अब बुलेटिन आगे बढ़ाते हैं हम इस वक्त की एक बड़ी खबर के साथ। जम्मू कश्मीर के बालाकोट में पाकिस्तान की फायरिंग में पाँच नागरिकों की मौत हो गई है। ये बड़ी खबर आ रही है जम्मू कश्मीर के बालाकोट से, जहाँ पाकिस्तान की तरफ से की गई फायरिंग में हो गई है पाँच नागरिकों की मौत। ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, एक ही परिवार के पाँच लोगों की जान चली गई है। पाकिस्तान ने एक बार फिर सीजफायर तोड़ने का दुस्साहस किया है। जम्मू कश्मीर के बालाकोट में पाकिस्तान की गोलीबारी में पाँच नागरिकों की जान चली गई है और ये पाँचों लोग एक ही परिवार के थे। इस वक्त की बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर के बालाकोट में पाकिस्तान ने एक बार फिर तोड़ा है सीज फायर। पाँच नागरिकों की मौत हुई है इस गोलीबारी में। आपको बता दें दो लोग घायल हुए हैं। पाँच लोग जिनकी मौत हुई है वो पाँचों लोग एक ही परिवार के बताए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर के बालाकोट से ये बड़ी खबर, पाकिस्तान ने एक बार फिर तोड़ा है सीज फायर। पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। एक बार फिर सीज फायर तोड़ने का दुस्साहस किया है और एक ही परिवार के पाँच लोगों की इस फायरिंग में जान चली गई। इस गोलीबारी में आपको बता दें दो लोग घायल भी हुए हैं। जम्मू कश्मीर के बालाकोट से आ रही है बहुत बड़ी खबर, पाकिस्तान ने एक बार फिर सीज फायर का उल्लंघन किया है और एक ही परिवार के पाँच लोगों की इस फायरिंग में मौत हो गई है। जम्मू कश्मीर के बालाकोट से तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पाकिस्तान ने एक बार फिर सीज फायर तोड़ा है। बालाकोट सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से ये फायरिंग हुई, पाँच लोगों की इसमें जान गई है और ये पाँचों लोग एक ही परिवार के बताए जा रहे हैं। दो लोग इस फायरिंग में घायल भी हुए हैं। बालाकोट सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से ये फायरिंग हुई और इस फायरिंग में पाँच लोगों की मौत हो गई। जम्मू कश्मीर के बालाकोट में पाकिस्तान की ये गोलीबारी, जिसमें पाँच मासूम नागरिकों की जान चली गई और दुखद बात यह है कि ये पाँचों ही लोग एक ही परिवार के थे। दो लोग इस फायरिंग में घायल भी हुए हैं। इस खबर पर जैसे ही और अपडेट होगा हम आप तक पहुंचाएँगे। फिलहाल बड़ी खबर ये कि पाकिस्तान की फायरिंग में जम्मू कश्मीर के बालाकोट में पाँच लोगों की मौत हो गई है। पाँचों लोग एक ही परिवार के थे। दो लोग इसमें घायल भी हुए हैं। पाकिस्तान ने एक बार फिर ये नापाक हरकत की है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।